हेलो एवरीवन, आप सभी का हमारी इस क्लास में स्वागत है। आज की जो हमारी क्लास है वो है class 6 से 8 के लिए मैथ्स की और टॉपिक है रचनाएँ। और आज हम सीखेंगे lamb rekha और samantar rekha khichna। Lamb और samantar rekha क्या होती है ये आपको पता होगा, और आज हम उन्हें पटरी और प्रकार की सहायता से खींचना सीखेंगे। ठीक है, तो हमको ये खींचनी आनी चाहिए रेखाएं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट टाइप के सवाल हैं, 4 या 5 सवाल ही हैं आज, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। पहला सवाल है, एक 5 सेंटीमीटर लंबाई का rekhakhand खींचिए, इस पर एक बिंदु P लीजिए और बिंदु P से रेखा पर लंब खींचिए। यानी कि ये वो वाला लंब है जिसमें बिंदु रेखा के ऊपर ही स्थित है। तो अगर रेखा के ऊपर ही कोई बिंदु हो तो उससे लंब खींचने के लिए हमें कुछ नहीं करना होता, केवल उस पर 90 डिग्री का हमें क्या बना देना होता है, कोण बना देना होता है, क्योंकि लंब का मतलब ही क्या होता है, 90 डिग्री का कोण। तो इसमें हम क्या करेंगे, एक 5 सेंटीमीटर का rekhakhand खींचेंगे। ये हमने 5 सेंटीमीटर का rekhakhand खींच दिया। इसका नाम दे देंगे हम ए और बी। अब क्या करेंगे हम इसमें 90 डिग्री का कोण बना देंगे एक बिंदु P मान के। तो मैं मान लेता हूँ P बिंदु यहाँ पर, आप कहीं पर भी मान सकते हैं क्योंकि इसने दूरी नहीं दे रखी है। अब इस बिंदु पर 90 डिग्री का कोण बना दीजिए। कोण बनाना आपको 90 डिग्री का आता होगा, नहीं आता है तो उसको आप हमारे चैनल की वीडियो मिल जाएगी आपको, उसे देख लें आप। सबसे पहले एक जिस बिंदु पर कोण बनाना है वहाँ प्रकार की नोक रखते हैं, एक अर्धवृत्त खींचा। उसके बाद उसी दूरी से एक हिस्से से एक चाप यहाँ लगाया और उस पर रखकर फिर एक चाप ऊपर और एक इस पर लगाया और फिर एक यहाँ से इस पर लगा दिया। तो इस प्रकार ये हमारा 90 डिग्री का कोण बनकर हो गया तैयार। इसे हम मिला के खींच देंगे। तो ये क्या है हमारा लंब, यानी कि किसी भी रेखा पर स्थित बिंदु से अगर लंब खींचना है तो उस पर 90 डिग्री का कोण बना दीजिए। इसका नाम दे सकते हैं आप, मान लो यहाँ तक का ही खींचना है आपको तो इसको दे दीजिए सी। बाकी कितनी भी दूर तक खींच सकते हैं क्योंकि ये हमारी एक किरण है, क्योंकि एक बिंदु से निकल रही है और आगे बढ़ रही है। अगला सवाल है सवाल नंबर 2, एक 4.7 सेंटीमीटर का rekhakhand खींचिए। इस rekhakhand के बाहर एक बिंदु P लीजिए और बिंदु P से rekhakhand पर लंब खींचिए। यानी कि इस बार जो बिंदु है वो रेखा पर नहीं स्थित होकर रेखा के बाहर स्थित है। तब हम कैसे लंब खींचेंगे, तो सबसे पहले 4.7 सेंटीमीटर का rekhakhand खींच लेंगे एक।
सात कहाँ आएगा देखिए वो भी बता देता हूँ आपको। देखिए चार और पाँच के बीच में ये जो संख्याएं हैं ये एक दो तीन चार, फिर ये बड़ी वाली लाइन ये पाँच होती है, फिर एक दो तीन चार, फिर पाँच, यानी कि चार दशमलव एक, चार दशमलव दो, चार दशमलव तीन, चार दशमलव चार, चार दशमलव पाँच, चार दशमलव छः, चार दशमलव सात, आठ, नौ। तो ये जो यहाँ तक है पाँच के बाद दो और खाने, ये चार दशमलव सात तक की लाइन है। कहीं आप ये कहें कि चार दशमलव सात कैसे खींचेंगे, इसे नाम दे देंगे ए और बी। अब इस बार जो बिंदु पी है हमारा वो रेखा पर नहीं है, वो रेखा के बाहर है, तो वो ऊपर भी हो सकता है नीचे भी हो सकता है। ठीक है, यहाँ होगा तो यहाँ से तो लंब खींचेगा नहीं, इस रेखा के ही अंदर कहीं होना चाहिए। तो मैंने मान लिया कि वो बिंदु मान लो यहाँ पर है, ये रहा, इसे मान लिया मैंने पी बिंदु। और मुझे इससे क्या खींचना है, इस पर लंब खींचना है जी। तो मैं क्या करूँगा, इस पी बिंदु पर प्रकार की नोक रखकर ऐसी त्रिज्या लूँगा जिससे कि ये इस रेखा को दो जगह काटे। अगर एक जगह यहाँ नहीं काट रहा तो हम इसे आगे डॉट डॉट बढ़ा लेंगे। जैसे यहाँ से मैंने एक चाप लगाया, ध्यान से समझिए मैं जो समझाना चाह रहा हूँ, और इस चाप ने इस रेखा को एक ही जगह काटा है, तो दूसरी जगह काटने के लिए हम क्या करेंगे, इस लाइन को डॉट डॉट बढ़ा देंगे। डॉट डॉट इसलिए क्योंकि हमारी मेन लाइन जो है वो गाड़ी है, बाकी डॉट डॉट है। इस दूरी को चेंज नहीं करेंगे हम, और फिर एक चाप यहाँ से लगा देंगे और एक चाप यहाँ से लगा देंगे और फिर इसे मिला देंगे, चाहे तो इसे डॉट डॉट और आगे की यहाँ तक की गाड़ी। तो ये हमारा लंब खिंच के तैयार हो जाएगा। इसे नाम डाल सकते हैं ए बी, ये यहाँ तक हमारी मेन लाइन है, पी है, यहाँ पर क्यू डाल दीजिए, ये ओ बिंदु, ये ओ डैश बिंदु। ठीक है, अगर मान लीजिए वो उसी की रेंज में आ जाए, मान लो मैं एक अलग से बता रहा हूँ आपको बना के इस बार ऊपर वाले बिंदु से, मान लीजिए बिंदु इस बार यहाँ पर है, ठीक है, तो हम जो चाप लगाएंगे इस बार यहाँ से, तो ज़रूरी नहीं है वो बाहर ही जाए, क्योंकि देखिए इस बार जो चाप मैं लगा रहा हूँ, मैं कॉपी उल्टी नहीं कर रहा हूँ, आप तो उल्टी भी कर सकते हैं, यहाँ से इसी पर काट गया वो, तो हमें डॉट डॉट आगे बढ़ाने की ज़रूरत पड़ी नहीं। दूरी हम चेंज नहीं करेंगे, फिर एक यहाँ से लगा देंगे चाप और एक यहाँ से लगा देंगे। ठीक, कहाँ पर काट रहे हैं दोनों, यहाँ पर। ये वाला चाप थोड़ा बड़ा लगाना है आपको, और देखिए फिर इसे मिला दीजिए। ये वो लंब है जो बाहर स्थित बिंदु से खींचता है। ठीक है, तो अगर वो जो चाप लगाया है वो रेखा पर दो जगह ना काटे तो रेखा को डॉट डॉट आगे बढ़ा लेते हैं। अब चलते हैं आगे की तरफ।
अब जो हमारे सवाल हैं वो हैं समांतर रेखा खींचने वाले, कि रेखा के समांतर रेखा किस तरीके से खींचते हैं। तो मैं आपको बता दूं, देखिए समांतर रेखा खींचने के दो तरीके होते हैं। एक तो ये खींच जाता है केवल प्रकाल से, ठीक है, और दूसरा ये खींचता है इस गुनिया से। इसे हम गुनिया कहते हैं। ये जो दो होती हैं आपको ज्योमेट्री बॉक्स में मिल जाएंगी। इनकी सहायता से और इस पैमाने की सहायता से भी हम समांतर रेखाएं खींच सकते हैं। तो मैं जो आपको खींचनी सिखाऊंगा वो दोनों ही विधियों से खींचनी सिखाऊंगा, ठीक है। तो पहला जो सवाल है, सवाल नंबर तीन जो है, एक पाँच दशमलव दो सेंटीमीटर का रेखाखंड खींचिए। इस रेखाखंड के बाहर स्थित बिंदु P से इसके समांतर रेखा खींचिए। तो सबसे पहले क्या करेंगे, एक पाँच दशमलव दो सेंटीमीटर का रेखाखंड खींच लेंगे। तो मैं यहाँ पर एक पाँच दशमलव दो सेंटीमीटर का रेखाखंड खींच लेता हूँ, पाँच और दो छोटे खाने, और इसका नामकरण मैं कर देता हूँ तुरंत ही ए कॉमा बी। अब इसके बाहर एक बिंदु लेना है पी, ठीक है, रेखाखंड के बाहर मान लो मैंने यहाँ पी ले लिया और मुझे इसके समांतर एक रेखा खींचनी है। तो सबसे पहला जो तरीका बता रहा हूँ मैं, यहाँ बीच में लाइन खींच देता हूँ। मैं यहाँ पर बता रहा हूँ इसे अभी गुनिया की सहायता से, किसी सहायता से, गुनिया की। उसके लिए क्या करेंगे, आप इसे पैमाने को रखेंगे और यहाँ पर ऐसे गुनिया को रखेंगे। ये रही हमारी गुनिया ऐसे, और फिर इसके साथ ये पैमाना ऐसे, ठीक। ये हमारी लाइन है, इस पर हमने गुनिया रखी और लंबवत रूप में पैमाना रखा, और इससे ऊपर सीधे हम ऐसे ही आते रहेंगे, क्योंकि हमारी ये जो लाइन दिख रही है ना, इसी के समांतर खिंच जाएगी। ये लाइन हमारी नीचे वाली समांतर इसके होनी चाहिए बिल्कुल। और यहाँ आकर हम यहाँ से लाइन खींच देंगे, तो ये हमारी इसके समांतर रेखा, ये रेखा जो है इसके समांतर हो जाएगी। इसका नाम दे सकते हैं हम सी कॉमा टी। एक तरीका तो ये है जिसमें हम गुनिया का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो बहुत आसान है ये तो, आपको केवल ऐसे रखिए, इसे सेट कीजिए और ऊपर जाके खींच दीजिए। एक होता है हम एकांतर कोण वाली जो तथ्य है उसका उपयोग करके हम इसको कराते बनाते हैं। जैसे सबसे पहले पाँच दशमलव दो सेंटीमीटर का एक रेखाखंड खींच लिया और अब इसमें P बिंदु ले लीजिए आगे कहीं, मान लीजिए मैंने यहाँ ले लिया। अब मुझे इस बिंदु से इसके समांतर रेखा खींचनी है, तो मैं क्या करूँगा, मेरे पास गुनिया का उपयोग प्रयोग नहीं करना है, Patri Prakar से खींचनी है। तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले एक तिरछी लाइन खींचूंगा यहाँ पर, ठीक, उसके बाद मैं ये क्या करूँगा कि जितना कोण ये वाला बन रहा है, ध्यान से दीजिएगा, जितना कोण ये बन रहा है उतना ही कोण बिंदु P पर मैं ये वाला बना दूं तो ये दोनों रेखाएं समांतर होंगी, क्योंकि ये दोनों कोण एकांतर कोण होते हैं। और यदि दो रेखाओं के एकांतर कोण बराबर हो जाएं तो वो रेखाएं समांतर होती हैं। तो इस कोण को कैसे बनाएंगे, देखिए कितनी भी दूरी लेकर, कितनी भी दूरी लेकर एक चाप लगा देंगे, यहाँ पर लगा दिया। उसी चाप को ऐसे ही यहाँ पर लगा देंगे इस बिंदु से। आसान है बहुत, देख लीजिए, दोनों तरफ चाप लगा दिए। अब इस कोण की माप जो है वो यहाँ से लेकर यहाँ तक की दूरी ले लीजिए और यहाँ से चाप लगा दीजिए। इसका मतलब है इस कोण के बराबर मैंने ये कोण बना दिया। इसे आप खींच दीजिए तो ये जो रेखा होगी ऑटोमेटिक नीचे वाली रेखा के समांतर हो जाएगी। इसका नाम दे दीजिए सी कॉमा डी। इसे कितना भी लंबा आप खींच सकते हैं आप आगे की तरफ भी, क्योंकि समांतर रेखाएं तो कभी भी आपस में एक दूसरे को नहीं काटती हैं। ठीक, तो ये जो है ये Patri Prakar की सहायता से, गुनिया की सहायता से है। इसमें दूरी फिक्स नहीं है कि बिंदु P कितनी दूरी पर है। अब एक सवाल हम वो करेंगे जिसमें बिंदु P दूरी पर है, यानी कि फिक्स है उसकी दूरी, कि वो उतनी ही दूरी पर मिलेगा आपको। तो उसके लिए क्या करेंगे, जिस सवाल नंबर चार है, एक रेखाखंड की लंबाई है चार पाँच दशमलव चार सेंटीमीटर, इससे चार सेंटीमीटर दूरी पर गुनिया और पटरी की सहायता से samantar rekha खींचिए। तो इसमें साफ साफ सवाल में कह रखा है केवल गुनिया और पटरी की सहायता से खींचना है, तो हम गुनिया और पटरी की सहायता से ही खींचेंगे। तो उसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले हम पाँच दशमलव चार सेंटीमीटर की एक रेखाखंड खींच लेंगे, पाँच खाने और उसके बाद चार छोटे खाने। इस पर नाम डाल देंगे ए कॉमा बी। अब हमें इससे चार सेंटीमीटर की दूरी पर एक जो है samantar rekha खींचनी है। तो उसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले तो हम अपने पैमाने को इस पर सेट करेंगे। सबसे पहले हम पैमाना यहाँ रखेंगे, इस तरीके से इसे रखेंगे यहाँ पर, ठीक, और इसके लंबवत यहाँ रखेंगे पैमाना, रख दिया जी। अब हम इस पर चार सेंटीमीटर अपने अंदाजे से पॉइंट लगाएंगे। देखिए जी चार सेंटीमीटर कहाँ बैठेगा, अगर हम इसे चार पर ले लें पैमाने को, ठीक, आप देख रहे हैं ना स्थिति, ये इसके बिल्कुल समांतर है और ये इसके लंबवत होगी, और यहाँ है हमारा चार सेंटीमीटर। ये भी दिख रहे हैं डिस्टेंस, यहाँ से यहाँ तक कितना है चार, तो इस बिंदु के समान जो रेखा जाएगी वो इसके समांतर होगी और चार की दूरी पर भी होगी। तो कुछ नहीं करना, इसे ऊपर बढ़ाइए और यहाँ लाकर रेखा खींच दीजिए।
ये हमारी होगी चार सेंटीमीटर की दूरी पर समांतर रेखा। ये जो डिस्टेंस इसके बीच का होगा ये होगा चार सेंटीमीटर। ठीक है, तो पटरी और गुनिया की सहायता से हमने समांतर रेखा खींची है। कितनी दूरी पर? चार सेंटीमीटर की दूरी पर। बस आपको इस तरीके से ये दो स्थितियों में सेट करना आना चाहिए। इसे ही आगे पीछे करके हम समांतर रेखाएं खींच सकते हैं। ठीक है, आज की वीडियो में फिर हमने आपको दो ही तरह के सवाल बताए हैं, एक समांतर रेखा खींचना और एक लंब रेखा खींचना। लंब रेखा कब? जब बिंदु रेखा के ऊपर स्थित हो या बिंदु रेखा के बाहर स्थित हो। और समांतर रेखा पटरी और प्रकार की सहायता से भी सिखाई है और गुनिया की सहायता से भी सिखाई है। उम्मीद आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। कोई डाउट हो तो कमेंट करके बताइए। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि हमारे चैनल पर रोजाना गणित की वीडियो जरूर अपलोड होती रहती है। आज की वीडियो यहीं खत्म होती है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।